हाय एवरीवन, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी अपना early morning routine कि इस लॉकडाउन में, मतलब जो आजकल छुट्टियां चल रही है, इसमें मैं अपना रूटीन सुबह सुबह का कैसे करती हूँ, क्या रूटीन है मेरा सुबह का। तो अब साढ़े पाँच का टाइम है और सबसे पहले मैंने मंदिर का पर्दा हटाया और लाइट वगैरह जलाई और फिर मैंने गेट खोले हैं क्योंकि बाहर रोशनी हो गई है। साढ़े पाँच बजे अभी अच्छे से रोशनी हो जाती है बाहर। और फिर मैं ताज़ी हवा भी आती है क्योंकि मैं, आप जानते हैं मेरे दोनों साइड गेट है, बाहर है, मतलब खुला है दोनों साइड। तो मैंने पहले दोनों साइड के गेट खोले हैं, पीछे का भी और आगे वाला भी। तो ये मेरा सबसे पहला काम होता है गर्मी में। सर्दी में नहीं खोलती हूँ, गर्मी में खोलती हूँ। और फिर उसके बाद मैं लगाने लगी हूँ झाड़ू। पाँच बजे उठी थी मैं, जब से मेरा ब्रश वगैरह पहले ये मेरा सारा काम हो गया था, उसके बाद ही मैंने गेट खोले हैं। ये काम मैं पहले कर लेती हूँ, थोड़ा बहुत फ़ोन देखती हूँ। तो ये मेरा सुबह उठने के बाद सबसे पहला काम था और फिर उसके बाद से मैंने व्लॉग बनाना शुरू कर दिया था। तो यहाँ झाड़ू मेरी अंदर की हो गई है, अब मैं झाड़ू लगाऊंगी बाहर और पहले मेन गेट का लॉक वगैरह खोलूँगी, अभी नहीं खोला है। और जब तक मैंने अंदर सारे में झाड़ू निकाली तब तक बाहर अच्छे से रोशनी हो गई है। तो बस मैं अब आगे झाड़ू लगाऊंगी। और घूमना फिरना मतलब मेरा नहीं होता, जैसे कि ऊपर छत पे टहलती हूँ तो मैं सुबह डेली नहीं करती हूँ। हाँ वो मैं कभी-कभी करती हूँ, ऐसा मेरा कोई रूटीन नहीं है कि मैं डेली टहलने जाती हूँ ऊपर, क्योंकि अभी मेरे पास टाइम है, अभी रूटीन अलग है, बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं और उस टाइम नहीं होता जब बच्चे स्कूल जाते हैं। छः बजे बच्चे स्कूल मेरे चले जाते हैं घर से, उनकी बस सवा छः तक आ जाती है। तो गर्मी में वो मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता। और मेरा तो वो काफ़ी हो जाती है काम में ही, आप देखते हैं <laughs> इतना बड़ा घर है, आगे से पीछे तक मैं पूरा काम अपना खुद करती हूँ। तो इस तरह मुझे कोई ज़रूरत ज़्यादा महसूस नहीं होती कि मुझे टहलना चाहिए। हाँ जब मन होता है थोड़ा बहुत छुट्टी है तो मैं टहल भी लेती हूँ ऊपर छत पे। और हवा की बात है तो सुबह ताज़ी हवा मुझे ऐसा करने में लग जाती है। अब बाहर मैं क्लीन करूँगी अच्छे से, मेन गेट खोलूँगी, सारे में झाड़ू लगाऊँगी, तो इसमें ताज़ी हवा मुझे काफ़ी <laughs> लग जाती है।
तो देखिए मैंने सीढ़ियों पर भी झाड़ू लगा ली है क्योंकि रात बहुत तेज़ हवा थी, धूल मिट्टी मेरे घर में बहुत ज़्यादा आती है क्योंकि खुला है और बाहर खाली प्लॉट पड़े हुए हैं, रोड भी कच्चा है, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी आती है। झाड़ू मुझे शाम में भी बाहर लगानी पड़ती है और सुबह में भी, दोनों टाइम मैं झाड़ू बाहर लगाती हूँ। हाँ, अंदर मैं रूम वगैरह में शाम को झाड़ू नहीं लगाती क्योंकि ना तो मेरे घर में कोई छोटा बच्चा है और ऐसा गंदा नहीं होता, तो मैं खाली पीली। बहुत से लोग हैं कि शाम को झाड़ू लगाते हैं घर में, लेकिन मैं नहीं निकालती झाड़ू शाम को, बाहर लगा लेती हूँ। जैसे कि यहाँ धूल मिट्टी पत्ते वगैरह आते हैं ऊपर से गमलों के पौधों के, तो वो मैं कर लेती हूँ। तो यहाँ झाड़ू मेरी कंप्लीट हो गई है, लॉक वगैरह सब खुल गए हैं। अब मैं आ गई हूँ किचन में। बाहर का काम करने के बाद मैं इन्हें दूँगी अब मेथी पानी। इन्हें डायबिटीज़ है तो इसके लिए मैं मेथी भिगा कर रखती हूँ शाम को और सुबह वो पानी मैं इनको पीने के के लिए देती हूँ। और अब ये उठ जाएंगे, इनको उठा दूँगी। ये अपने आप से नहीं उठते, इनको उठाना ही पड़ता है मुझे। और मेरा पानी वगैरह का कोई ऐसा नहीं है कि मैं कोई स्पेशल ड्रिंक लेती हूँ सुबह, ऐसा कुछ नहीं है। मैं सिंपल पानी भी ले लेती हूँ और वो भी ज़रूरी नहीं है क्योंकि कल मेरा फास्ट था तो आज मैं पूजा करने के बाद ही पानी पीऊँगी। अभी मैंने पानी वगैरह कुछ भी नहीं लिया, खाली ब्रश किया है बस। और पानी मैं नींबू ले लेती हूँ गुनगुने पानी में और थोड़ा सा डालती हूँ उसमें नमक, या फिर खाली भी ले लेती हूँ। हनी मुझसे नहीं पिया जाता, हनी मुझे अच्छा नहीं लगता है, नहीं तो हनी और नींबू पी लें वो ज़्यादा अच्छा रहता है सुबह को, लेकिन मुझे हनी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो मैं हल्का सा उसमें काला नमक डाल लेती हूँ अगर इच्छा है तो, नहीं तो मैं खाली गुनगुना पानी नींबू डालकर पी लेती हूँ, वो भी पूजा के बाद। और उसमें फिर मुझे आधे घंटे का ब्रेक हो जाता है जब तक चाय वगैरह होती है। तो ये मेरा रूटीन है इस तरह का। और यहाँ मेरी डस्टिंग हो गई है, ये रूम खाली था तो ये उधर सोए हुए हैं दूसरे रूम में, ये खाली था। जितना भी घर खाली है उसकी डस्टिंग भी मैं आजकल सुबह ही कर लेती हूँ क्योंकि टाइम होता है। तो ये छुट्टियों का रूटीन है, डेली का नहीं होता है। जब सब अच्छे से शुरू हो जाएगा, बच्चे स्कूल जाएंगे या ऑफिस जाएंगे, तो ये मेरा सारा काम ब्रेकफास्ट के बाद होता है। क्योंकि मैं अकेली हूँ तो सुबह फिर सब्जी वगैरह भी बनानी पड़ती है बच्चों की, छः बजे तक मुझे उनका लंच तैयार करना पड़ता है और मेरा नहाना पूजा का काम भी सुबह ही होता है, तो ये मैं बाद में करती हूँ। लेकिन अब जो ये रूटीन है मेरा, ये मैं खासकर इसलिए शेयर आपके साथ कर रही हूँ कि अब छुट्टियों में मैं किस तरह से अपना रूटीन रखती हूँ सुबह का। ये ऊपर चले गए हैं टहलने के लिए पानी पीने के बाद। और मुझे इस बेड की आज बेडशीट चेंज करनी थी तो वो भी मैं सुबह ही कर लूँगी क्योंकि डस्टिंग वगैरह का जो काम है वो सुबह ही कर रही हूँ और कपड़े भी मैं सुबह ही धुल लूँगी। बाकी क्लीनिंग पूरे घर की हो जाती है, झाड़ू पोछा ये सब हो जाते हैं, बस एक रूम की बचती है डस्टिंग और बेड बनाना सही से, बेडशीट वगैरह सही करनी या जो भी करना चेंज करनी, वो अनसोया हुआ है उस रूम में तो उसकी मैं अभी नहीं करूँगी डस्टिंग वगैरह, उसकी बाद में होती है। बस इतना ही काम बाद के लिए बचता है। तो यहाँ मैंने बेडशीट चेंज कर दी है। अब पिलो कवर चेंज करके अब मैं लगाऊंगी सबसे पहले मशीन।
तो देखिए बेड तैयार हो गया है अच्छे से, बेडशीट वगैरह सब चेंज हो गई है। अब मैं आ गई हूँ मशीन लगाने के लिए। तो यहाँ मैं मुझे मशीन में पानी भरना है और वो मैं पाइप से ही भर लेती हूँ ऐसे ही। और आजकल बहुत थोड़े से कपड़े धुल रहे हैं तो आजकल सर्फ इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, बस खाली थोड़ा सा लिक्विड डालती हूँ और कपड़े धुल जाते हैं, क्योंकि कपड़े इतने ज़्यादा होते ही नहीं हैं। एक आध बेडशीट उतरती है या फिर हमारे तीनों के कपड़े होते हैं, उतने ही कपड़े होते हैं। तो बस यहाँ मैं पानी भरने के बाद थोड़ा सा इसमें लिक्विड डालूँगी और ये आ गए हैं ऊपर से, देखिए देख रहे हैं। और इस टाइम इन्हें नहीं पता है कि मैं वीडियो शूट कर रही हूँ। <laughs> खड़े हो गई हैं आगे से, मैं भी नहीं बोल रही हूँ। फिर बाद में इन्हें पता लगा कि मुझे बताया क्यों नहीं कि वीडियो चली हुई है। तो ये यहाँ आ गए हैं। अब यहाँ <laughs> देखो, इसीलिए मैं हंस रही हूँ और बता रही हूँ इनको, <laughs> ये बोल के चले हैं कि मुझे बताया क्यों नहीं कि वीडियो चला रखी है। तो बस अब ये आ गए हैं यहाँ अपना गार्डन देखने के लिए। अब थोड़ा सा हम गार्डन देखेंगे, जो भी थोड़ा बहुत कलियाँ वगैरह आई हुई हैं, जैसे अमरूद पर, आम पर थोड़ी बहुत, तो वो देखते हैं सुबह उठ के, बहुत अच्छा लगता है इस तरह देखकर। और मैं यहाँ कपड़े डाल दूँगी, कपड़े ज़्यादा नहीं थे तो थोड़े से लाइट लाइट वाइट कपड़े डाले हैं। और जब ज़्यादा कपड़े होते हैं तो मैं पहले वाइट ही डालती हूँ, लाइट कलर के डालती हूँ, लेकिन अब मैं छाँट छाँट कर वो कपड़े डाल रही हूँ कि जिनका मुझे ऐसा नहीं लगता कि इनमें से कोई कलर निकलेगा, तो मैं एक साथ यहाँ कपड़े डाल दूँगी। और दो बार में मेरे कपड़े धुल जाते हैं, बस अगली बार मैं बेडशीट वगैरह डाल दूँगी, तो ये कपड़े मैं डाल दूँगी अभी। और बस अब मेरी मशीन भी लग गई है। अब देखते हैं हम थोड़ा सा गार्डन। देखिए अब हम झुक झुक के देख रहे हैं आराम से कि कितने मैंगो आए हैं, कितने अमरूद पर कलियां आई हैं, वो सब हम यहाँ देख रहे हैं सुबह सुबह उठने के बाद। और गार्डन में कूड़ा सा हो रहा है, पत्ते वगैरह गिर रहे हैं, पीले पीले पत्ते। बस ये इनको मैं बोल रही थी कि आज थोड़ा सा सफाई कर देंगे गार्डन की। पुदीना तो हो गया है लेकिन धनिया अच्छे से नहीं जमा है। धनिया की जगह बहुत सारी तुलसियाँ जम गई हैं, क्योंकि वहाँ पिछली बार तुलसी बहुत ज़्यादा थी। तो बस यही हम वहाँ बातें कर रहे थे। और फिर मैं आ गई हूँ किचन में, तब तक कपड़े धुल जाएंगे। मेरे बर्तन अभी पड़े हुए हैं, बर्तन लगा लूँगी जो रात के मेरे मंजे हुए बर्तन रखे हैं। और एक दो कोई दूध का, कोई पानी के एक दो गिलास वगैरह होते हैं इस टाइम, वो मैं मांज लूँगी। और एक बार अच्छे से स्लैब वगैरह अच्छे से मैं सुबह को भी साफ़ करती हूँ इस टाइम। सिंक स्लैब सब अच्छे से एक बार साफ़ कर लूँगी, क्योंकि फिर मंदिर में पूजा करूँगी, मंदिर के बर्तन वगैरह मांजती हूँ सिंक में, तो एक बार मैं सब क्लीन कर लूँगी। ये मेरा सुबह का इतना सा किचन का काम होता है। वैसे बर्तन वगैरह तो रात को सारे हो जाते हैं।
तो अब यहाँ मैं इतना सा काम करूँगी। और जो मैंने आज ये टी शर्ट डाली है, ये बहुत लूज़ सी, बहुत बड़ी सी टी शर्ट है। इसको पहनकर मुझे अच्छा लगता है, ढीली ढाली है काफ़ी। और ये मैं पापा के सामने भी पहन लेती हूँ, अपने ससुर के सामने। वो जो शॉर्ट वाले टी शर्ट वगैरह होती हैं, लोअर, वो मैं उनके सामने नहीं पहनती। या फिर जब पहनती हूँ, जब मुझे लगता है कि अब मुझे पापा के सामने नहीं आना है, या उस टाइम पहनती हूँ। लेकिन ये जैसे कि मैंने सलवार के ऊपर ही टी शर्ट डाली हुई है लॉन्ग सी, ये मैं उनके सामने भी पहन लेती हूँ, क्योंकि फिर मुझे दुपट्टा लेना होता है। तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता कि शॉर्ट सी टी शर्ट पहन लूँ और फिर ऊपर से दुपट्टा ले लूँ। तो ये मेरी ड्रेस इस तरह की है कि सलवार के ऊपर मैं आराम से लॉन्ग सी ये बहुत ढीली ढाली सी टी शर्ट डाल लेती हूँ। इसमें मुझे पापा के सामने अजीब नहीं लगता। ये नहीं है कि मुझे पापा रोकते हैं या कि ये पहन लिया वो पहन लिया, मुझे किसी का कोई रोक नहीं है, चाहे मैं कुछ भी पहनूँ, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगता क्योंकि दुपट्टा लेना होता है, दुपट्टे के हिसाब से ही कपड़े पहनने पड़ते हैं। तो अब पापा नहीं है, मुझे दुपट्टा वगैरह कुछ भी नहीं लेना पड़ रहा है इस टाइम। लेकिन टी शर्ट मैं फिर भी रात को इस तरह से डाल लेती हूँ। और ज़्यादा टी शर्ट या नाइट सूट मैं नहीं रखती, क्योंकि जो कपड़ा नहीं पहनना उस पर क्यों पैसे वेस्ट करूँ बिना मतलब। हाँ, अब गर्मी में मुझे एक दो लोअर वगैरह ये मुझे लेने भी थे, लेकिन अब सब बंद है। सूट भी सिलवाने थे गर्मी के, ये सब बंद है, तो ये तो अब आजकल कुछ हुआ ही नहीं। तो यहाँ देखिए मेरी किचन क्लीन हो गई है। अब मैं सिंक साफ़ कर लूँगी अच्छे से। और सिंक मुझे बहुत ज़्यादा साफ़ करनी पड़ती है, क्योंकि इसमें पानी की बूंदें इस तरह जम जाती हैं अगर मैं एक बार भी साफ़ ना करूँ तो। इस टाइम मैं यहाँ इसको रगड़ रगड़ के इसलिए मांजती हूँ क्योंकि फिर मेरा सारा काम अभी ख़त्म हो जाएगा। नाश्ते के बाद मेरा हल्का फुल्का काम बचता है, तो फिर जिसको जिससे कि ये मुझे हल्के से साफ़ करनी पड़े। इस इस टाइम मैं इसको जैसे फिर करती थी बाद में क्लीन, वो वाली क्लीनिंग मैं इस टाइम ही इसकी अच्छे से करके छोड़ देती हूँ। फिर मैं इसको हल्के से ही कर लूँ, इसलिए मैं इसको इस टाइम अच्छे से कर देती हूँ। पानी से मुझे बहुत टेंशन है अपने घर की, जितने भी मेरे नल हैं सबके ऊपर इतना पानी मतलब जमता है, वाइट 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 वाइट, बहुत ज़्यादा परेशान हूँ मैं इस बात को लेकर। लेकिन क्या करूँ, करना तो पड़ता ही है। तीन टाइम मुझे सिंक किसी तरह मांजनी पड़ती है जब जाके ये थोड़ी क्लीन रहती है, नहीं तो इसमें पानी जम जाएगा, इतनी गंदी हो जाएगी कि फिर इसमें बर्तन धोने का भी मन नहीं करेगा। तो देखिए अब मैंने इसको अच्छे से साफ़ करके पोंछ के छोड़ दिया है। कुछ देर तक शांत रहेगी <laughs> जब तक मेरा पूजा वूजा नहीं होगी। तो यहाँ अब मैं आ गई हूँ वॉश बेसिन क्लीन करने के लिए। वॉश बेसिन को क्लीन बस खाली इसी से कर रही हूँ। डेटॉल जो रखा हुआ है यहाँ पे वही हल्का सा डाला है और स्कॉच ब्राइट रखती हूँ वॉश बेसिन साफ़ करने का अलग से, उससे मैं इसको रगड़ के अच्छे से साफ़ कर दूँगी, नहीं तो इसमें भी पानी जम के फिर वही हालत होती है। तो बस अब वॉश बेसिन क्लीन करने के बाद मैं बाहर का कर लूँगी इसी तरह से, और फिर चलती हूँ थोड़ा सा गार्डन में काम है वो करती हूँ।
तो देखिए गार्डन की सफाई हो गई है अच्छे से। और अब मैं यहाँ थोड़ा सा पानी से, पाइप से ही पानी डाल रही हूँ इनमें हल्का हल्का, क्योंकि मैंने क्या किया है आज सारी क्यारी तो साफ़ की है, इन्होंने भी की है और मैंने भी, हम दोनों ने की है, उसको मैंने शूट नहीं किया था। उधर जो मैंने धनिया बोया था वहाँ तुलसी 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 जम गई है बहुत ज़्यादा इस जगह। आम के इधर पिछली बार बहुत ज़्यादा तुलसी का बाग था तो उसके बीज जड़े हुए थे, और अब जैसे ही हमने धनिया बोया, उनको कुरेदा, मिट्टी अच्छे से सॉफ्ट की, तो उससे वो तुलसी सारी जम गई। तो इधर ऐसा हुआ है। और ये पुदीना मेरा हो गया है अच्छे से यहाँ पर। तो अब मैंने सारी क्यारी का कूड़ा इकट्ठा किया। और इधर जो गुड़हल के नीचे, अमरूद के नीचे है, इनकी जो भीगी हुई मेथी होती है ना, वो दो तीन दिन की रखी हुई थी और उसमें अंकुर फूटे हुए थे, तो अंकुरित हो गई थी वो रखी रखी। तो मैंने मिट्टी सही की और उसको यहाँ पर सारी को बो दिया। अब देखती हूँ वो जमती है या नहीं जमती है। एक तो यह है कि गर्मी में मेथी नहीं खाई जाती, गर्म होती है तो कम ही खाते हैं, लेकिन मुझे अच्छा लग रहा था, इतने अंकुर फूटे हुए थे उसमें, मुझे फेंकने का मन नहीं हुआ। और रखी भी मैंने इसीलिए थी वो कि इसमें अंकुर निकलेंगे, देखती हूँ और फिर इसको बो दूँगी। तो यहाँ मैंने सारे में वो बो दी, अब देखती हूँ वो जमती है नहीं जमती है। और पूरी क्यारी में मैंने अच्छे से पाइप से पानी डाल दिया है हल्का हल्का, क्योंकि अगर बाल्टी से डालती तो मेथी के बीज अभी डाले थे मैंने। और बस अब कर दूँगी यहाँ अच्छे से धुलाई।
तो नाना मेरा हो गया है, पूजा हो गई है। सुबह का रूटीन मैंने आज आपको दिखाया कि कैसा चल रहा है मेरा आजकल का रूटीन। और ये आजकल का ही है, हमेशा का नहीं है। हमेशा का रूटीन मेरा अलग होता है। लेकिन अब बच्चे भी नहीं जा रहे और ये भी ऑफिस नहीं जा रहे और पापा भी नहीं हैं, तो तीन कारण हैं <laughs> इस तरह के रूटीन के जो मेरा अब चेंज हो रखा है, पूरी तरह से चेंज है। नहीं तो ये जो मैंने काम सुबह किया, इसमें खाली झाड़ू और फिर मेरा नहाना पूजा ये आता था। और उसके बाद का जो कपड़े धोने का, पोछे का काम है, डस्टिंग का काम है, वो सारा मेरा बाद में होता था ब्रेकफास्ट के बाद। लेकिन अब ये मैं सब पहले ही कर लेती हूँ, क्योंकि एक तो परिवार बहुत छोटा हो रखा है और फिर किसी की ये टेंशन नहीं है कि बच्चों को देर हो जाएगी या इन्हें देर हो जाएगी, तो मैं अपना आराम से पूरा काम सुबह कर लेती हूँ। तो इसी तरह मैंने आज किया और अब मैं पूजा वगैरह करके बैठ गई हूँ। तो सबका नहाना हो गया है, अब बचा है ब्रेकफास्ट। और ब्रेकफास्ट आज मैं आपके साथ कुछ भी शेयर नहीं करूँगी क्योंकि ये वीडियो लंबी हो जाएगी और इसमें मुझे आपके साथ शेयर करनी है एक रेसिपी आइसक्रीम की। कल क्या था कि मैंने कल कोई भी व्लॉग नहीं बनाया था। कल मेरा एकादशी का फास्ट था और एकादशी की वजह से मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया था। बस आइसक्रीम बनाई थी तो उसी की मैंने वीडियो बना ली थी थोड़ी सी क्लिप, तो वो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। अगर आज मैं बनाती तो फिर ये मतलब होता उसका कि सुबह से लेके शाम तक वो व्लॉग चलता है आइसक्रीम का, क्योंकि काफ़ी बीच में गैप होता है, सात आठ घंटे चाहिए कम से कम। तो कल मैंने वो आराम से कर लिया था।
तो वो इसमें मैं ऐड करूँगी। और जो इससे अगली मतलब मेरी ब्रेकफास्ट है, लंच है, जो भी आज मैं करने वाली हूँ आगे, वो कंटिन्यू रखूँगी, लेकिन दूसरे ब्लॉग में उसका मैं दूसरा ब्लॉग तैयार करूँगी, क्योंकि आज मुझे दो ब्लॉग तैयार करने हैं। कल फिर नहीं करूँगी, कल फिर मैं कोई वीडियो नहीं बनाऊँगी, कल फिर मेरा मंडे का फास्ट है। और बस मैं सोचती हूँ कि चलिए फास्ट में व्लॉग वगैरह नहीं बनाती, क्योंकि प्याज व्याज का खाना भी मैं कम ही बनाती हूँ फास्ट में, तो इस वजह से मैं फास्ट में अवॉइड ही करती हूँ वीडियो शूट करना, तो उस दिन मैं नहीं करती। तो इसलिए कल फिर मंडे का है, मैंने सोचा चलिए आज दो तैयार कर लेती हूँ, क्योंकि फिर आपको डेली के डेली मिलता रहेगा, नहीं तो फिर एक दिन का गैप हो जाएगा। तो अब मैं इस वीडियो का तो यहीं पे एंड करूँगी और दूसरा व्लॉग अपना शुरू करूँगी इससे आगे का। जितना भी मेरा काम बचा हुआ है उसमें मैं वहाँ से ही उसको शुरू करूँगी। आज इसी तरह से मैं दो व्लॉग पूरे तैयार करूँगी। और आज मैंने साड़ी पहनी है, बहुत पतली सी गर्मी की साड़ी है, बहुत लाइट कलर है, बहुत ही लाइट क्रीम है, लेकिन वीडियो में वाइट लग रहा है, इसमें कैमरे में वाइट आ रहा है, वाइट नहीं है, बहुत क्रीम है, वाइट सा ही दिखता है। तो ये साड़ी मेरी बहुत पुरानी है, लेकिन बहुत अच्छी लगती है गर्मी में, बहुत लाइट वेट है। इसको मैं कभी-कभी एक आध बार गर्मी में पहन लेती हूँ। और ऐसा नहीं है कि मैं साड़ी बहुत ज़्यादा रखती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं रखती हूँ, क्योंकि देखिए जो हैवी साड़ी हम शादी वगैरह में फंक्शन में लेते हैं तो वो तो रखी रहती हैं, वो तो घर में नहीं पहनी जाती, तो मैं घर की साड़ियाँ बहुत कम रखती हूँ। बस एक आध एक आध का मन किया कभी पहन ली, तो इस तरह से करती हूँ। और गर्मी में तो बिल्कुल नहीं पहनी जाती, ना ही सर्दी में पहनी जाती। जैसे अब बीच का थोड़ा सा मौसम चला है नवरात्रों के आसपास का, तो इसमें मैं पहन लेती हूँ। <laughs> नहीं तो मैं साड़ी वगैरह ज़्यादा नहीं पहनती, मुझसे काम करने में ना दिक्कत सी होती है। और जब पापा सब हमारी पूरी फैमिली होती है तब तब तो बिल्कुल नहीं पहनी जाती, बिल्कुल भी नहीं। अब तो काम कम है, काम मेरा सारा कंप्लीट हो गया है सुबह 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 ही, तो इसलिए अब पूरा दिन अपना कोई ज़्यादा काम नहीं है, तो इसलिए मैंने आज साड़ी पहन ली। बताइएगा कैसी लग रही है मेरी साड़ी। और तो बस अब आपको दिखाऊंगी आइसक्रीम, तो चलिए चलते हैं किचन में और देखते हैं आइसक्रीम।
तो देखिए यहाँ मैंने पैन चढ़ा लिया है और उसमें डाला है मैंने आधा लीटर दूध, नाप के डाला है पूरा आधा लीटर। और अब दूध को मुझे बॉयल आने तक पकाना है, चलाते हुए, कहीं दूध नीचे चिपक ना जाए, उसे चलाते हुए बॉयल आने तक पका लूँगी। तो देखिए दूध में बॉयल आ गया है। और आज मैं यहाँ बहुत ही सिंपल सी kulfi बनाने वाली हूँ, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ। तो यहाँ दूध अच्छे से उबल गया है और दूध को हमें उबालते रहना है गाढ़ा होने तक। और फुल क्रीम दूध लेना है, फुल क्रीम दूध लिया है मैंने, जो मेरे घर में आता है दूध वो ही लिया है। और उसको भी मैं अच्छे से पका लूँगी, मतलब काफ़ी देर तक पकाना है इसको गाढ़ा होने तक।
और इसमें कोई मैं ज़्यादा कोई वो नहीं डालूँगी, कंडेंस मिल्क नहीं डालूँगी, कोई क्रीम नहीं डालूँगी, कुछ भी नहीं डालूँगी। बहुत सिंपल सी मैं kulfi बनाने वाली हूँ। नहीं तो kulfi में बहुत सारी मतलब कंडेंस मिल्क से बनाते हैं और क्रीम से बनाते हैं, लेकिन मैं बहुत ही कम सामान के साथ बनाऊँगी। तो यहाँ दूध काफ़ी पक चुका है, अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा मिल्क पाउडर। और मिल्क पाउडर से ये थोड़ा सा और जल्दी थिक हो जाएगा, इसलिए नहीं तो हम ना भी डालें, दूध को और ज़्यादा गाढ़ा कर लें। तो देखिए आधा मैंने पहले डाला है और इसको अच्छे से चला लिया है, जिससे कि इसमें कोई लम्स ना आए, और आधा मैं फिर डालूँगी। तो मैंने यहाँ इसमें आधा कप के करीब आ, मिल्क पाउडर डाला है और इसको अब अच्छे से मुझे पकाना है और थोड़ी देर के लिए, जिससे कि और ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए। देखिए इस तरह से। तो यहाँ देखिए दिख रहा है काफ़ी पक गया है, गाढ़ा हो गया है दूध। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी बादाम का पाउडर। बादाम का पाउडर मैंने घर में ही बनाया है, बहुत ही मतलब सिंपल है, कुछ नहीं है, छिलके वाले बादाम ही मैंने मिक्सी में बारीक पीस लिए हैं। और दूध यहाँ हमारा अच्छे से पक गया है। तो अब करते हैं इसमें ऐड बादाम का पाउडर। चार चम्मच मैंने यहाँ बादाम का पाउडर डाला है इसमें, और ये छिलके वाला ही बादाम है इसलिए थोड़ा सा कलर इनका इस तरह से लग रहा है। और अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी, थोड़ा सा और पकाऊँगी। देखिए दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है, इतना थिक भी नहीं हुआ है कि इसका मावा बन गया है, ऐसा भी नहीं हुआ है, लेकिन हाँ गाढ़ा काफ़ी हो गया है। और बादाम की जगह आप चाहे जो भी इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, मोटे भी डाल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इसमें पाउडर ही डालना ज़रूरी है। अगर आपको मोटे ड्राई फ्रूट इसमें डालने हैं, हम मोटे भी इसमें डाल सकते हैं। बस वो ये है कि हमें थोड़े से kulfi के अंदर चबाने पड़ेंगे, क्रंची रह जाएंगे वो। तो अब मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं यहाँ दो चम्मच चीनी। ज़्यादा मीठे की नहीं बना रही हूँ, थोड़े हल्के मीठे की बना रही हूँ। चीनी आप अपने हिसाब से डाल लें जितना भी आपको मीठा बनाना है। तो मैंने चीनी भी यहाँ ऐड कर दी है इसमें, और फिर से इसको थोड़ा सा पका लूँगी चीनी डालने के बाद। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी चार से पाँच बूंद vanilla एसेंस की। चाहे तो आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, अगर आपको इलायची फ्लेवर पसंद है कुछ भी डाल सकते हैं, कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यही डाला है। और अब इसको मैंने ठंडा कर लिया है। ठंडा होने के बाद मैंने इसे मिक्सर जार में डाल लिया है। इसको मुझे फेंटना है थोड़ा सा। देखिए ठंडा होने के बाद अगर हम गरम डालेंगे फेंटेंगे तो थोड़ा सा ढक्कन फिर खुलने का डर रहता है, गैस बन जाती है उसके अंदर बहुत ज़्यादा, तो ठंडा कर कर फेंटें।
देखिए कितना प्यारा कलर लग रहा है इसका। और इसको मुझे थोड़ी देर चलाना था तो मिक्सी में मैंने इसको चला लिया है, जिससे कि हमारी जो kulfi है वो सॉफ्ट बनेगी। इसमें काफ़ी एयर बन गई है, मतलब हल्का हो गया है ये फेंट कर। और ये आइसक्रीम के मोल्ड थे मेरे पास kulfi के, मतलब ये मेरे पास पहले से रखे हुए हैं, कई सालों के हैं ये, दो हैं मेरे पास, एक अलग अलग शेप के हैं और ये एक शेप का है। तो इसमें मैंने भर दिया है इनको, देखिए इस तरह से। और फिर इनके ढक्कन लगा दिए हैं। फिर मैंने दो ढक्कन लगा के देखे थे, लेकिन फिर मुझे उनमें कम लगा तो मैंने उन दोबारा से निकाल के फिर थोड़ा थोड़ा उनके अंदर और डाला है, क्योंकि इसमें फेंटने के बाद काफ़ी झाग से बने हुए थे तो उस वजह से। तो देखिए मैंने ढक्कन लगा दिए हैं। अब इनको छः से सात घंटे के लिए मैं फ्रीज़र में रखूँगी। और ये बच गया था उसमें से, तो ये मैंने इस तरह से एक डब्बे में निकाल लिया है, देखिए इस तरह से। अब इसके ऊपर मैं फॉयल लगा दूँगी इस तरह से और फिर इसके ऊपर ढक्कन लगा दूँगी। खाली ढक्कन ना लगाएं क्योंकि फिर इसमें मॉइस्चर बनेगा और वो इसके ऊपर टपके पड़ेंगे तो इसके ऊपर एक बर्फ़ की लेयर बन जाएगी। तो इस तरह से चाहे बटर पेपर लगाएं, कोई भी लगाएं, इस तरह से करें। तो देखिए अब मैं छः से सात घंटे के बाद मैं आपको आइसक्रीम चेक करके दिखाती हूँ। इनको मैंने थोड़ी देर पानी में रख लिया है बाहर निकालने के बाद, जिससे कि आइसक्रीम हमारी अंदर से थोड़ी सी छूट जाए आराम से। और देखिए इस तरह से मैं इनको हाथों में पकड़ रही हूँ जिससे कि थोड़ी सी गर्माहट आ जाए और आइसक्रीम हमारी kulfi आराम से निकल जाए। तो देखिए कितने आराम से हमारी kulfi निकल रही है। इस तरह से हल्के हल्के से हिलानी है, कहीं ऐसा ना हो बहुत ज़ोर से हिला दें और इनकी जो ऊपर के ये कैप हैं ये अलग ही निकल जाए। तो देखिए कितनी प्यारी सी और कितनी अच्छी आइसक्रीम हमारी बनी है। और ये वो वाली है जो मैंने अलग से रखी हुई थी। देखिए कोई देखकर बता नहीं सकता कि मतलब ये आइसक्रीम हमने इतनी कम चीज़ों से बनाई है, जो घर में चीज़ अवेलेबल होती है उससे बनाई है। बहुत ही यम्मी आइसक्रीम बनी थी, देखने में नहीं खाने में भी बहुत टेस्टी बनी थी। और मुझे बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको मेरी kulfi की रेसिपी। तो बस यही थी आज की वीडियो, मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.